हेलो फ्रेंज कैसे हो आज मैं दिखाऊँगा बिहार का सबसे उच्छा पाहड जी हाँ सही आपने सुना यह जी के जी एस में भी पूछा जा रहे हैं कि बिहार का सबसे उच्छा पाहड जिसे सवाल आते हैं आगे मैं उपर चलके भी दिखाऊंगा वीडियो शुरू करने से पहले एक लाइक कर देना साथ में सस्क्राइब भी कर लेना करो और चका जाए जतार आते हैं यहां पर रोपवे की विश्वी दॉपलव्द है यह तार लगी हुई है यह लगी हुई है रोपवे वहां से आती है और यह सबसे उपर पहाड के उपर जाती है अगे मैं उपर भी चल के दिखाऊंगा दोस्तों यह रोपवे अभी तक कंप्लिट नहीं हुआ है यह देखिए रास्ता भी यह बहुत अच्छे तरीके से बनाया गया पहले ऐसा कोई सुविधा नहीं था वह सबसे उपर वाली मंदी है सबसे उपर एक मंदीर है मैं वहां चल की भी दिखाऊंगा झाल पहुंच चुक हैं आधी दूर पर आधी दूर पर भी पहाड पर जो कभी सुकता नहीं है यह देखिए पहाड के आधी दूर पर तलाब है सिता कुण गही देखिए इसका नाम सिता कुण रखा गया यह देखिए यह देखिए पहाड के आधी दूर पर तलाब जो कभी सुकता नहीं फिर चलते हैं अभी यहां से प्पूर जो कभी सुकता नहीं है यह दो कभी सुकता नहीं है झाल झाल फ्रेंट फानली हम लुक पहुचगे लेकिन ये मंदीर बंद है ये देखो फ्रेंट ताला लगा रूगा ये मंदीर जैन मंदीर सामने तो बंद है पीछे से देखते हैं इसका लोकेशन क्या है लेकिन ये, ये मंदीर है अगाइब लूझे मस्त हुचगे लुचर बंद है ये ये तो रूख कर बंद दो फ्रेंट बंद हैं। दोस्त यह मंदिर है मंदिर देखिया हुआ है वही था बाहर से देखिया है दूसरा दरवाजा यह है लोकेशन कैसा है कमेंड में बताना लोकेशन कैसा देखिया है